नौजवानों को रोजगार देने में महंगाई इतनी ज़ादा हुगी कि गरीब जो है इसके जहर खाने की गादार पे पहुँचा हुआ है और हर तरफ हाहा कार मची हुई है ऐसे में E.D. B.J.P. का दाया हाथ बन चुकी है तो अपोशन का ये मुकाबला करनी पाते हैं खासकर जो इंडिया अलाइंस बना है उससे खौब जादा है डरे हुए है और इसलिए E.D. का इस्तेमाल करके पहले लोगों पे इलजाम लगाते हैं जब वही लोग B.J.P. में शामिल हो जाते हैं तो फिर वो कहते हैं ये अच्छे लोग हैं तो ये एक ब्लैक मिलिक टैक्टिक है B.J.P. का अपोशन को दबाने के लिए अपनी नाकामिया, अपनी बेरुसदारी, अपनी महंगाई और जो मनीपूर से लेके उजयन तक 12 साल की बच्ची से लेके 80 साल की औरत हो, 40 दिन के बच्ची हो उनका बलतकार होता है, और बलतकारी जैसे पहलवान बच्चीं के बलतकारी इनके मेंबर परलिमेंट है, तो इन तमाम मुद्दों से जान हटाने के लिए रेट मारे जाते हैं, कल तो जो मीडिया हाउस पे कल रेट मारा गया, जिसमें अभशार शर्मा और दूसरे जितने भी लोग हैं, और मिलेश हैं, बाशा हैं, बाकी हैं, वो भी इसी कड़ी का हिस्सा है कि ये सच सुनना नहीं चाहते हैं, इन से कोई सवाल करें तो उससे ग कि हमारी जो सुसाइटी है, इसमें जो गरीब से गरीब लोग, पिछडे लोग कितने हैं, उनको कितना फाइदा हो रहा है, कितना नुकसान हो रहा है, ताकि मुल्क की जो संपती है, जो बीजे पी ने कुछ बड़े जो पुझी पती हैं, उनके हवाले की हुई है, उनको द पता चेलेगा कि किसकी जुरूरत कितनी है कौन कितना पिश्रा हुआ है किसका